नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सिलाई मशीन के अलग अलग नंबर की सुई, यानी कि जो हमारी सिलाई मशीन की सुई आती है, सबसे कम छः नंबर की, नौ नंबर की, ग्यारह नंबर की, चौदह नंबर की, सोलह नंबर की, अठारह नंबर की, तो इन सभी नंबरों के सुई में क्या अंतर होता है, क्या डिफरेंस होता है, वही हम इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, अलग अलग नंबर की सुई में क्या अंतर होता है उसको समझने के लिए सबसे पहले आप सिलाई मशीन के सुई को अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि जो हमारी सिलाई मशीन की सुई होती है, हमारे सिलाई मशीन के सुई में भी कई सारे पार्ट होते हैं। तो उसको समझ लीजिए कि किस पार्ट को क्या बोलते हैं, ताकि आगे चल के आपको वीडियो में बताई गई हर बातें अच्छे से समझ में आ जाएं। देखिए, इसके ऊपर देखिए, सुई के ऊपर में जो ये वाला पार्ट, जो ये वाला हिस्सा है, इसको हम बोलते हैं बट, ठीक है। और उसके बाद जो बट के नीचे वाला पार्ट है, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक जो पार्ट है, भाग है सुई का, इसको बोलते हैं सैंक। और सैंक के नीचे देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पार्ट है, जो भाग है सुई का, इसको बोलते हैं शाफ्ट। और ये देखिए शाफ्ट में दो साइड होता है, जैसे सिक्के में दो पहलू होते हैं ना, दो साइड होते हैं, सेम ऐसे ही हमारी सिलाई मशीन के सुई में जो शाफ्ट वाला पार्ट होता है, इसके दो साइड होते हैं। एक साइड में देखिए ऐसा बना हुआ होता है, इसको बोलते हैं लॉन्ग ग्रूव, और दूसरे साइड में जो ऐसा बना हुआ होता है चिकना सा, इसको बोलते हैं स्कार्फ। अगर आपको नहीं पता है कि इस शाफ्ट वाले पार्ट में जो ये लॉन्ग ग्रूव और जो स्कार्फ बना हुआ है ये किस तरह से काम करता है सिलाई मशीन में, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रखा है। ये देखिए, ये वाली वीडियो है। इस वीडियो का लिंक आपको हमारी इस वाली वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर देखिए यहाँ ऊपर में आई बटन पर लिख के आ रहा होगा कोने में, इस पर भी क्लिक करके आप बाद में देख सकते हैं। पहले ये वाली वीडियो पूरी देख लीजिए। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब जो हमारे सिलाई मशीन के सुई के शाफ्ट वाले पार्ट से नीचे, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पार्ट है, इसको बोलते हैं आई पार्ट। और ये देखिए इस आई पार्ट के अंदर ही हमारे सिलाई मशीन के सुई में होल बना हुआ है, जहां हम धागा डालते हैं, ठीक है। अब ये देखिए आई पार्ट के नीचे यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पार्ट है, इसको हम बोलते हैं पॉइंट। सिलाई मशीन के सुई का जो पॉइंट होता है वो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट ही सिलाई मशीन के सुई का पॉइंट बोला जाता है, ठीक है ना। समझ गए ना कि हमारी सिलाई मशीन के सुई में किस पार्ट को क्या बोलते हैं। अब चलिए अब हम समझते हैं कि हमारी सिलाई मशीन की जो अलग अलग नंबर की सुई आती है उनमें क्या अंतर होता है, क्या डिफरेंस होता है। ये देखिए, आपको समझाने के लिए हमने यहाँ पे कुछ नंबर की सुई को सिलेक्ट कर रखा है। ये देखिए, ये हो गई हमारी छः नंबर की सुई, ये हो गई हमारी नौ नंबर की सुई, ये हो गई ग्यारह नंबर की सुई और ये हो गई चौदह नंबर की सुई। हमने फिलहाल इतना ही सिलेक्ट कर रखा है, इसी में मैं आपको समझाता हूँ। एक बात और समझ लीजिए, देखिए जितने भी नंबर की सुई आती है सभी नंबरों की सुई में ये देखिए जो सुई का ये बट वाला पार्ट है ना, यहाँ से लेके जो ये सैंक वाला पार्ट है यहाँ तक का जो पार्ट है, इसमें कुछ बदलाव नहीं होता है, ठीक है ना। जितने नंबर की सुई आती है सारी सुइयों में ये पार्ट बिल्कुल सेम टू सेम होता है, इसमें कोई भी बदलाव नहीं होता है। जितना बदलाव होता है वो सब ये देखिए इस सैंक वाले पार्ट के नीचे से लेके या हमारे पॉइंट वाले पार्ट तक ही इसी के अंदर बदलाव होता है। अब क्या बदलाव होता है अच्छे से समझिए। देखिए ये जो हमारी सिलाई मशीन की सुई है ना, छः नंबर वाली, ये सबसे कम नंबर की सुई होती है और बहुत ही पतली होती है। देख रहे हैं ना, जो इसका नोक है, जो पॉइंट है, ये देखिए कितना पतला है। और इसके ऊपर देखिए ये जो आई है, देखिए कितनी छोटी है, पतली है। और इसके ऊपर देखिए जो ये सॉफ्ट वाला पार्ट है, ये कितना पतला है। अब देखिए यहाँ छः नंबर से जैसे ही हमारी सिलाई मशीन की सुई नौ नंबर की आती है, जो नौ नंबर की होती है, उसमें देखिए आपको काफ़ी कुछ डिफरेंस दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पे हमारे सैंक वाले पार्ट से नीचे जितना भी पार्ट है सब देखिए थोड़ा थोड़ा मोटा हो गया है। और जो हमारा सुई का पॉइंट है ये देखिए हल्का सा, जो ये देखिए इसमें छः नंबर में कितना पतला था और देखिए नौ नंबर में ये थोड़ा सा हल्का सा मोटा हो गया है। और देखिए ऐसे ही जितने भी नंबर की सुई यहाँ पे है, सभी नंबरों की सुई में जैसे जैसे नंबर बढ़ रहे हैं सुई की, वैसे वैसे हमारे सिलाई मशीन के सुई के सैंक वाले पार्ट से नीचे का जो देखिए जितना पार्ट है, सारा पार्ट थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का मोटा होते जा रहा है। और जो सुई का पॉइंट है ये भी थोड़ा थोड़ा मोटा होते जा रहा है। और जो आई है, जो सुई का होल है, ये हल्का हल्का बड़ा होते जा रहा है। देख रहे हैं ना, बस यही बदलाव होता है सभी नंबरों की सुई में। ये इसलिए ऐसा होता है कि कई तरह के मार्केट में कपड़े आते हैं। कुछ जो कपड़े की बुनाई होती है वो बहुत ही हल्की होती है और कुछ कपड़े की बुनाई थोड़ा मोटी होती है। तो उसके हिसाब से हमें कपड़े के हिसाब से अलग अलग नंबर की सुई का इस्तेमाल करना पड़ता है। जैसे कि मान लीजिए जो हमारी देखिए ये छः नंबर की सुई है, ये कितनी पतली है, इसका नोक कितना पतला है। अगर हम इस सुई को लेदर के कपड़े में इस्तेमाल करेंगे तो ये सुई हमारी पक्की टूट जानी है। इसीलिए हर कपड़े के हिसाब से अलग अलग नंबर की सुई को बनाया जाता है। तो आप जब भी कोई कपड़ा सिले तो अपने कपड़े के हिसाब से ही सुई का इस्तेमाल करें, उससे आपके कपड़े की सिलाई अच्छी होगी और मजबूत भी होगी और धागा टूटने की और सुई टूटने की समस्या भी बहुत कम हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं एक वीडियो बनाऊं जिसमें बताऊं कि कौन सी नंबर की सुई किस कपड़े के लिए सही होगी, यानी कि कौन सा कपड़ा सिलने के लिए किस नंबर की सुई का इस्तेमाल करना सही रहेगा, तो आप हमें कमेंट करके बताएं। मैं जल्द ही उस पर वीडियो बना के अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस घंटे वाले निशान को क्लिक करके ऑल पर सेट कर दे, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारी वीडियो को आसानी से देख सकें। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने उन दोस्तों को जरूर शेयर करें जो आपके दोस्त सिलाई करते हैं, सिलाई सीखते हैं या फिर सिलाई मशीन रिपेयर करते हैं, ताकि उनको भी इस वीडियो से कुछ अच्छी जानकारी प्राप्त हो सके। अगर आपने हमारे इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सएप चैनल को फॉलो नहीं किया है तो उसको भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ भी मैं अच्छे अच्छे कंटेंट डालता रहता हूँ। और अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।